बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel all about maths with Sehar. आज की वीडियो Class 7 के लिए है, चैप्टर नंबर 11 है, सिंपल इक्वेशंस है एंड एक्सरसाइज है 11a और क्वेश्चन इसका है 18। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। अब क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। Four x plus three divided by nine plus two x divided by five is equal three x plus two divided by fifteen. ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो डिनोमिनेटर्स हैं उनका आप कॉमन एलसीएम लोगे। कॉमन एलसीएम लेने के बाद जो कॉमन मल्टीपल आएगा उसको आपने सबके साथ मल्टीप्लाई कर देना है। हमने इनका एलसीएम लेना है। सबसे पहले क्या करेंगे, 2 से तो नहीं हो सकता क्योंकि कोई भी इवन नंबर नहीं है, तो 3 से स्टार्ट करेंगे। थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड फाइव एज इट इज़ आ जाएगा और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन आ जाएगा। अब फिर से हम 3 से करेंगे, ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री आ गया और फाइव एज इट इज़, क्योंकि फाइव जो है वो 3 के टेबल में नहीं आता। अब 5 रह गया तो डायरेक्ट हम क्या करेंगे, 5 के साथ इनको सॉल्व कर लेंगे। अब इनको सॉल्व करते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, अगर हम मल्टीप्लाई करें, मल्टीप्लाई बाय फाइव, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, यानी कि इनका कॉमन फैक्टर क्या आया तीनों का, 45। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं इनको क्या करूँगी, ब्रैकेट में कन्वर्ट करती हूँ। Four x plus three divided by nine plus लगाया और थोड़ी सी स्पेस छोड़ के फिर से टू एक्स फाइव आ गया और ब्रैकेट में इनको क्लोज कर दिया इक्वल में। उसके बाद फिर हम इस यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस छोड़ेंगे और यहाँ पे three x plus two divided by fifteen. अब इन तीनों का जो एलसीएम आया था वो 45 आया था, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों को 45 के साथ मल्टीप्लाई करते जाएंगे। 45 यहाँ पे भी मल्टीप्लाई, 45 सेकंड के साथ भी और 45 मल्टीप्लाई बाय थर्ड पार्ट आ गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कटिंग करेंगे, नाइन वन ज़ा नाइन एंड नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। उसके बाद फाइव वन ज़ा फाइव एंड फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। अब 15 को और 45 को करें। अगर मैं यहाँ पे 15 को 3 से मल्टीप्लाई करूँ, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री एंड फोर, फोर्टी फाइव आ गया, लेकिन किस पे आया, 3 पे, तो फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव। अब जो बाकी बचा वो लिखते हैं, जैसे कि five bracket multiply by four x plus three plus nine multiply by two x. आपने हर चीज़ को ध्यान से करना है, कोई भी चीज़ स्किप नहीं करनी। थ्री एक्स प्लस टू, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन नंबर्स को फर्स्ट ब्रैकेट, सेकंड को सेकंड ब्रैकेट एंड थर्ड को थर्ड ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करते जाएंगे सारे के सारे नंबर के साथ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो 5 होगा फर्स्ट एंड सेकंड से। फर्स्ट स्टेप में फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी मैं डायरेक्ट कर रही हूँ यहाँ पे, 5 को 4 से किया तो 20 आ गया और एक्स जो वेरिएबल है एज इट इज़ आ जाएगा। 5 को 3 से करेंगे, सेंटर में क्या आएगा, प्लस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आ गया। उसके बाद सेंटर में प्लस है, 9 को 2 से करेंगे, 2 को 9 से करेंगे तो क्या आ जाएगा, 18 एंड एक्स आ गया, ठीक है। इक्वल में अब 3 को हम दोनों के साथ सेपरेटली करेंगे, थ्री थ्री ज़ा nine and x as it is जो कि वेरिएबल है और ये मल्टीप्लाई का साइन है, इसको आपने एक्स नहीं समझना, एक्स ये है, ठीक है। अब एक्स सिंगल है तो एक्स वैसे ही एज इट इज़ आ जाएगा नंबर के साथ, नंबर्स मल्टीप्लाई हो गया और वेरिएबल एज इट इज़ आ गया। और थ्री टू ज़ा सिक्स और सेंटर में आएगा प्लस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वेरिएबल्स को एक तरफ करेंगे और कॉन्स्टेंट को एक तरफ करके सॉल्व करेंगे।
ट्वेंटी एक्स इसको भी अरेंज करके लिखती हूँ इन दोनों को, बस अरेंज किया है, ट्रांसफ़र नहीं किया, इसलिए आपने इनको, इनके साइन नहीं चेंज करना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्लस फिफ्टीन बस अरेंज किया, नाइन एक्स प्लस सिक्स, पहले इस साइड वाली वैल्यूज़ को सॉल्व कर लेते हैं, ट्वेंटी और एटीन को अगर हम ऐड करें, क्योंकि प्लस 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 होता है, और ट्वेंटी और एटीन को अगर हम ऐड करें तो यहाँ पे आएगा थर्टी एट, एट यहाँ आ गया और टू और वन ऐड करेंगे तो थ्री, यानी कि थर्टी एट एक्स आ गया। वेरिएबल में वेरिएबल की जो पावर्स हैं वो ऐड नहीं होती प्लस और सब्ट्रैक्ट में। प्लस फिफ्टीन आ गया is equal nine x plus six. अब वेरिएबल्स को एक तरफ करेंगे, कौन कौन सी चीज़ वैल्यू ट्रांसफ़र करनी है, एक तो ये ट्रांसफ़र करनी है इस साइड पे लानी है, और एक ये ट्रांसफ़र करना है कांस्टेंट दूसरी साइड पे लेके जाना है। थर्टी एट भी एज इट इज़ आ जाएगा, ठीक है, इक्वल का साइन लगाते हैं, और सिक्स जो है ना, सिक्स को हम इधर लिख देते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो चीज़ ट्रांसफ़र करनी है प्लस सिक्स लिखा लिखेंगे, ये क्या है, ये पॉजिटिव है तो इस साइड पे आके क्या हो जाएगा नेगेटिव, ये यहाँ पे पॉजिटिव है यहाँ पे आके क्या हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है। आप चाहें तो ये माइनस फिफ्टीन बाद में भी लिख सकते हैं, सिक्स पहले लिख के, ठीक है। अब थर्टी एट में से plus minus plus plus minus minus होगा, थर्टी एट में से नाइन निकालते हैं तो क्या आता है, इनको माइनस करेंगे तो ट्वेंटी नाइन आएगा और साथ में क्या आ जाएगा एक्स आ जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस माइनस फिफ्टीन में से सिक्स निकालें तो फिफ्टीन में से सिक्स निकाला नाइन, और साइन कौन सा आएगा नेगेटिव का, क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ नेगेटिव का साइन है। एक्स अब यहाँ पे ये क्या हो रहा है, ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई हो रहा है, राइट हैंड साइड पे जाके क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो डिवाइडेड बाय ट्वेंटी नाइन, ये आंसर है। आगे ये सॉल्व नहीं होता तो फिर यही आंसर होगा। इसका क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, two x divided by three minus x divided by four is equal में है x divided by five and minus x divided by six plus twenty three है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपने क्या करना है, जो डिनोमिनेटर्स हैं उनका आपने एलसीएम ले लेना है। इनका एलसीएम लेंगे, टू से स्टार्ट करते हैं, थ्री एज इट इज़ आ जाएगा, टू टू ज़ा four, five as it is and two three ज़ा सिक्स, ठीक है। अभी भी टू है तो टू से स्टार्ट करते हैं फिर से, टू वन ज़ा टू, फाइव as it is and three भी एज इट इज़ आ जाएगा। थ्री से स्टार्ट करते हैं फिर, थ्री वन ज़ा थ्री, वन एंड फाइव और थ्री वन ज़ा थ्री, बाकी बचा फाइव, तो फाइव को भी आप इसी तरह करोगे सॉल्व, फाइव वन ज़ा फाइव एंड वन जो बाकी हैं वो एज इट इज़ आ जाएंगे। अब इनको मल्टीप्लाई करते हैं, two multiply by two multiply by three and multiply by five, two two ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो यानी कि कॉमन फैक्टर तीनों का क्या आया, सबका चारों का सिक्सटी। अब इन सबको किससे मल्टीप्लाई करना है हमने, सिक्सटी से, जो कि इनका कॉमन मल्टीपल आया है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ब्रैकेट लगाती जाती हूँ और साथ साथ सिक्सटी को भी मल्टीप्लाई करती जाती हूँ। अगर आप ब्रैकेट नहीं भी लगाना चाह रहे तो आप बिल्कुल एग्जैक्ट करोगे, लेकिन माइनस के साइन को इग्नोर नहीं आपने करना, माइनस पहले आना चाहिए और बाद में यहाँ पे सिक्सटी के साथ मल्टीप्लाई होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं sixty multiply by two x bracket लगा लो तो ज़्यादा बेटर है, minus sixty multiply by x divided by four is equal में फिर यहाँ पे सिक्सटी आएगा और इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, x divided by five minus sixty multiply by x divided by six and plus last पे जो है वो सिक्सटी मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी थ्री के साथ, ठीक है।
अब कटिंग करते हैं हम, थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री टू ज़ा सिक्स और ज़ीरो, <clears throat> यानी कि थ्री का टेबल अगर हम ट्वेंटी तक पढ़ें तो सिक्सटी आ जाता है। अब यहाँ पे भी सेम ऐसे ही करेंगे, फोर वन ज़ा फोर एंड फोर वन ज़ा फोर, फोर टू इधर आ जाएगा और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी आ गया, यानी कि फिफ्टीन पे क्या आता है सिक्सटी। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा five, one carry and five to ज़ा टेन। फिर सिक्स से करेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स एंड ज़ीरो, टेन पे आ गए सिक्सटी। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके बाद में हम इनको आंसर लिख लेंगे। अब जैसे चीज़ें गिवन हैं वो हम लिखते जाते हैं, जैसे आ गई वैल्यूज़ हमारी minus fifteen multiply by x is equal twelve multiply by x, denominator सारे के सारे रिमूव हो गए, x plus sixty divide multiply by twenty three. अब इनको हम मल्टीप्लाई करते जाते हैं, ट्वेंटी को अगर हम टू से करें, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो एंड टू टू ज़ा फोर, एक्स आ गया, वेरिएबल एज इट इज़ आ गया। अब माइनस यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है, कोई कोफिशिएंट नहीं है तो वन होगा, तो वन को फिफ्टीन से करेंगे तो फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन एक्स आ जाएगा, इक्वल का साइन लगाना है और ट्वेल्व वन ज़ा, यहाँ पे अभी भी कोई भी कोफिशिएंट नहीं है, जैसे कि इसमें नहीं था इसी तरह इसमें भी नहीं है, तो वन को हम ट्वेल्व से करेंगे तो ट्वेल्व एक्स आ जाएगा, minus plus minus and ten one ज़ा टेन, यहाँ पे भी कोई कोफिशिएंट नहीं तो इसलिए ये टेन ही आ जाएगा। अब सिक्सटी और ट्वेंटी थ्री को अगर हम मल्टीप्लाई करें, sixty and twenty three, three zero ज़ा ज़ीरो एंड थ्री सिक्स ज़ा एटीन, मल्टीप्लाई टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो एंड टू सिक्स ज़ा twelve, zero eight three one, one thousand three hundred and eighty जो है आपका क्या आ गया, इसकी को इसका कांस्टेंट आ गया। अब यहाँ पे दोनों वेरिएबल्स हैं, अगर एक कांस्टेंट होता तो हम इसको सॉल्व नहीं कर पाते, फिर हम क्या करते हैं कि वेरिएबल्स को इस साइड पे करके कांस्टेंट को एक साइड पे करके हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे वेरिएबल्स हैं इस साइड पे भी इस साइड पे भी, तो वेरिएबल्स को पहले सेपरेट सेपरेट सॉल्व करके फिर एक तरफ कर लेंगे। अब जैसे कि फोर्टी में से फिफ्टी निकालें, फोर्टी में से हम माइनस करते हैं फिफ्टीन को, यहाँ पे वन आ जाएगा कैरी और यहाँ पे थ्री बचा, टेन में से फाइव निकाला तो फाइव आ गया, थ्री में से वन निकाला तो टू आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया, twenty five x is equal, अब ट्वेल्व में से टेन निकालें तो सिंपली क्या आता है two x plus one hundred, one thousand three hundred and eighty जो है वो आपका कांस्टेंट आ गया। अब इस वेरिएबल को हम लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाते हैं, ट्वेंटी फाइव एक्स, ये यहाँ पे पॉजिटिव है, इस साइड पे आके क्या हो जाएगा नेगेटिव, और इक्वल का sign one thousand three hundred and eighty जो है कांस्टेंट। ट्वेंटी फाइव में से टू निकाला तो twenty three x D is equal में वन थ्री एट ज़ीरो, ठीक है। अब ये यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है और साइड पे जाके क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, हम इसको डिवाइड कर देते हैं ट्वेंटी थ्री को। अब हम क्या करेंगे, ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करके देखते हैं, ये रफ वर्क है हमारा, डिवाइड किया ट्वेंटी थ्री बाहर and one thousand three hundred eighty जो है वो अंदर आ जाएगा। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री को अगर वन से करें तो ट्वेंटी थ्री वो बड़ा आ जाता है, छोटा आ जाता है, यानी कि बड़ा आ जाता है, तो फिर हम क्या करेंगे थ्री वैल्यूज़ लेंगे। तो ट्वेंटी थ्री को अगर हम करें फाइव से, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव टू ज़ा टेन एंड इलेवन, ये तो अभी भी छोटा है। ट्वेंटी थ्री को हम सिक्स से करके देखते हैं, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, वन कैरी चला जाएगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड थर्टीन, वन थर्टी एट तो आ गया, यानी कि सिक्स पे वन थ्री एट आ गया और ज़ीरो यहाँ लगा के यहाँ पे भी ज़ीरो लगा लेंगे। ट्वेंटी थ्री को अगर हम सिक्सटी से करें तो one thousand three hundred and eighty आ जाता है। कट करने से हमारे पास सिक्सटी आ गया, एक्स की वैल्यू आ गई सिंपली सिक्सटी। क्वेश्चन नंबर इसका ट्वेंटी है, जो कि सिंपल नंबर्स नहीं है, सिंपली वेरिएबल्स को ही सॉल्व किया किया हुआ है, ठीक है? उसको ही हमने सॉल्व करना है वेरिएबल्स के अकॉर्डिंग ही। अब यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, x divided by A plus x divided by B and x divided by C और इक्वल में क्या है उसका डायरेक्ट एलसीएम लिया हुआ है A B plus B C and C A divided by A B. सबसे पहले तो ए बी सी, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये तो एलसीएम लिया हुआ है इस पर, तो हम इसको एलसीएम लेने के लिए क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने आपको एक तरीका बताया है ये कि जितने भी वेरिएबल्स हैं, अगर यहाँ पे ए बी होता यानी कि टू टाइम ए बी हो गया तो आपने लिखना एक दफ़ा ही बी था, लेकिन अब यहाँ पे सिंपली वन वन टाइम है तो सारे वन वन टाइम ही आप लिखोगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक तकनीक जो अप्लाई करते हैं हम, x multiply by space centre में plus x multiply by space centre में प्लस और फिर एक्स मल्टीप्लाई बाय स्पेस और उसके बाद जो वैल्यूज़ हैं वो लिख लेते हैं हम, ठीक है। B C plus C A divided by A B C आ गया। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, जो चीज़ हमारे पास सेम है बिल्कुल वो नहीं लिखनी, जैसे कि ए और ए सेम है, बाकी क्या बचा बी सी, तो यहाँ पे आपने क्या लिख देना है उसके न्यूमरेटर में बी सी। इसी तरह बी और बी सेम है, बाकी क्या बचा ए और सी, तो आपने यहाँ पे ए और सी लिख देना है। यहाँ पे सी और सी सेम है, बाकी बचा ए बी, तो आपने ए बी यहाँ पे लिख देना है। अब आप यहाँ पे एक और चीज़ देखें कि दोनों कंडीशन में नीचे हैं, डिवाइड हो रहे हैं A B C A B C, बिल्कुल एग्जैक्ट हैं ये, तो ये कटिंग हो सकते हैं। तो मैं इसको नेक्स्ट स्टेप में कटिंग करती हूँ, पहले इनको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे वन कोफिशिएंट है तो वन जिससे भी मल्टीप्लाई हो वही आ जाता है, जैसे कि बी सी और एक्स आ गया, ठीक है। मैंने इनको अरेंज करके बस लिख दिया, जो वेरिएबल है वो बाद में लिखते हैं हम, तो इसलिए मैंने बाद में लिखा इसको। सेंटर में प्लस ए सी एक्स, सेंटर में plus and A B X, A B X आ जाएगा, ठीक है। और divided by A B C is equal में A plus B C plus C A divided by A B C. इन दोनों को कट कर दिया क्योंकि ये बिल्कुल सेम थे, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे हमारे पास बाकी बचा B C x plus A C x plus A B x, ठीक है, इक्वल में A B plus B C plus C A आ गया, ठीक है। अब इन तीनों में क्या चीज़ कॉमन है, एक्स। जब हम एक्स को कॉमन निकालेंगे बाहर तो एक दफ़ा ही लिखेंगे, ठीक है। बाकी बचेगा हमारे पास B C plus A C plus A B, ठीक है, इज इक्वल में A B plus B C same वही आ जाएगी वैल्यू जो पहले है, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू चाहिए तो बाकी क्या चीज़ एक्स्ट्रा है, ये सारी वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है, तो उस साइड पे जाके राइट हैंड साइड पे जाके क्या हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी। अब मैं इसको डिवाइड करती हूँ, A B plus B C plus C A, और मैं ब्रैकेट में भी क्लोज़ कर रही हूँ ताकि ये सेपरेट सेपरेट ना लगे। और वैसे भी आपने इसको सेपरेट सेपरेट कट नहीं करना, एक दफ़ा ही इसको कट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा B C plus A C plus A B, ठीक है। अगर मैं इसको अरेंज कर दूँ इसके according, A B plus B C plus C A डिवाइडेड बाय इनको अरेंज करते हैं हम। ए बी पहले आ गया, A B, B C and C A, इस तरफ से भी मैंने इनको अरेंज कर दिया। अब ये दोनों बिल्कुल सेम है तो ये आपने इस तरह कट करनी है, सेपरेट सेपरेट कट नहीं करोगे, क्योंकि प्लस अगर ऊपर हो कोई भी अलजेब्रिक फॉर्म में हो तो नीचे भी ऐसा ही हो तो वो सेम सेम अलग अलग कटिंग नहीं होती, वो एग्जैक्ट एक दफ़ा ही कटिंग हो जाती है। जैसे कि मैंने यहाँ पे एग्जैक्ट कटिंग कर दी। और यहाँ पे आपने ज़ीरो नहीं लिखना, क्योंकि अगर हम टू बाय टू को डिवाइड करते हैं, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, तो बाकी क्या बचता है, ओनली वन बचता है। आपने इसको ज़ीरो नहीं लिखना, ज़ीरो उस सूरत में होता है जब टू माइनस टू हो फिर ज़ीरो लिखा जाता है। यहाँ पे आ जाएगा एक्स की वैल्यू वन। इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, six minus x minus one divided by two minus में है। अब ये माइनस का साइन सिर्फ एक्स का नहीं है, एक्स माइनस वन सबका है, ये भी जो साइन है ये भी एक्स माइनस टू का है, ठीक है। उसके बाद इज इक्वल में है three minus x divided by four. First of all तो हम इनके डिनोमिनेटर्स को लेंगे और इनका एलसीएम फाइंड करेंगे। एलसीएम लेते हैं, टू वन ज़ा टू, थ्री, टू टू ज़ा फोर, फिर से टू करेंगे, वन, थ्री एंड टू वन ज़ा टू। अब थ्री बचा तो थ्री वन ज़ा थ्री एंड बाकी जो वन है वो एज इट इज़ आ जाएंगे। अब इनको सॉल्व करते हैं, टू टू ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा क्या आ जाएगा ट्वेल्व। इनका मल्टीपल कॉमन क्या आया ट्वेल्व, कॉमन मल्टीपल आया ट्वेल्व। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास आया है ट्वेल्व उसको हम मल्टीप्लाई करते जाएंगे सब के साथ। Twelve multiply by bracket six minus twelve multiply by x minus one divided by two minus twelve multiply by x minus two divided by three equal में twelve multiply by three minus x divided by four. अब हम क्या करेंगे, ट्वेल्व को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। ट्वेल्व को सिक्स से मल्टीप्लाई किया सेवेंटी टू आ गया, ठीक है, सेवेंटी टू यहाँ आ गया। टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा twelve minus six multiply by x minus one minus three को अब करेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री फोर ज़ा twelve, four multiply by x minus two equal में अब आएगा फोर से भी कटिंग करेंगे, फोर वन ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा twelve, three multiply by into three minus x. अब इनको भी इसी तरह सॉल्व करते हैं, सेवेंटी टू माइनस, अब माइनस को भी सॉल्व करते जाना साथ साथ, minus plus minus six one ज़ा six and x as it is आ जाएगा। अब माइनस और माइनस को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो एग्जैक्ट प्लस आ जाता है, माइनस माइनस प्लस हो गया और नंबर जो क्या हो जाते हैं वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं, सिक्स वन ज़ा सिक्स आ गया, ठीक है। अब इसको भी इसी तरह सॉल्व करेंगे, minus plus minus four one ज़ा फोर एंड एक्स जो कि कोफिशिएंट जो कि वेरिएबल ऐसे है एज इट इज़ आ जाएगा और उसका कोफिशिएंट वन है और उससे मल्टीप्लाई हो गया फोर, माइनस माइनस क्या होगा प्लस फोर टू ज़ा एट, ये प्लस इस तरह आया जैसे मैंने आपको पहले रूल बताया कि माइनस माइनस मल्टीप्लाई में एग्जैक्ट प्लस आ जाता है, ठीक है। अब थ्री को करेंगे, थ्री थ्री ज़ा nine plus minus minus and three x आ गया, ठीक है। अब हम वेरिएबल्स को अरेंज करते हैं और कांस्टेंट को एक सेपरेट कर देते हैं।
माइनस सिक्स, अब ये माइनस साइन सिक्स एक्स का है, सेवेंटी टू का नहीं है, क्योंकि राइट हैंड साइड पे जो आपकी वैल्यू होती है उसका साइन लेफ्ट हैंड साइड वाला होता है। अब इसका साइन ये नहीं होगा, आपने ध्यान से इसको सॉल्व करना है। माइनस सिक्स एक्स अरेंज किया हमने इसको और इसको अरेंज किया, माइनस फोर एक्स आ गया। यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब है ये पॉजिटिव है, तो प्लस सेवेंटी टू और बाकी बचा सिक्स एट। कॉन्स्टेंट को हम सर्कल में कर लेते हैं और इनको मार्क कर लेते हैं। सेवेंटी टू प्लस सिक्स आ गया एंड प्लस एट आ गया, इज इक्वल में है नाइन माइनस थ्री एक्स। अब इनको सॉल्व करते हैं, माइनस माइनस क्या होता है, अब यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, अगर ब्रैकेट लगी होती मल्टीप्लाई का साइन होता तो माइनस माइनस क्या हो जाना था, एग्जैक्ट प्लस हमने हमने लिख देना था। लेकिन यहाँ पे एडिटिव रूल में क्या करते हैं, माइनस माइनस होता तो प्लस है, यानी कि नंबर्स क्या होते हैं प्लस होते हैं, लेकिन साइन क्या हो जाता है नेगेटिव आ जाता है। सिक्स और फोर ऐड करें टेन आ जाएगा, टेन एक्स, ठीक है। उसके बाद प्लस इनको भी सॉल्व करते हैं, सिक्स और एट को ऐड करते हैं या सेवेंटी टू, इन तीनों को इकट्ठा हम ऐड कर लेते हैं। एट एंड टू टेन और टेन और सिक्स सिक्सटीन आ गया, वन कैरी चला गया, seven and eight eighty six आ गया, ठीक है, यहाँ पे एटी सिक्स आ गया इन तीनों का। उसके बाद इक्वल में है nine nine minus three x. अब हम क्या करेंगे, इनको एक साइड पे लेके जाते हैं वेरिएबल्स को, वेरिएबल ये और ये है, ये इस तरफ ही रहेगा तो इसका साइन चेंज नहीं होगा। इसको ट्रांसफ़र करेंगे, ये पॉजिटिव है तो इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, सॉरी नेगेटिव है तो इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। इक्वल का साइन नाइन पहले से एग्जिस्ट कर रहा था, ये यहाँ पे क्या है, ये अब ट्रांसफ़र करना है तो ये प्लस है तो इस साइड पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव साइन के साथ आ जाएगा। माइनस प्लस माइनस टेन में से थ्री निकाला तो सेवन एक्स और बड़ी वैल्यू का साइन क्या है नेगेटिव, तो यहाँ पे हम नेगेटिव साइन अप्लाई करेंगे। Plus minus minus eighty six में से अगर हम नाइन निकालें, एट्टी सिक्स में से नाइन निकालते हैं, सिक्स में से नाइन नहीं निकलता तो हम क्या करेंगे, वन कैरी ले जाएंगे और सेवन आ जाएगा। सिक्सटीन में से नाइन निकालेंगे तो सेवन और बाकी बचेगा सेवन, तो सेवेंटी सेवन आ गया, लेकिन साइन कौन सा आएगा नेगेटिव, क्योंकि वो बड़ी वैल्यू के साथ साइन है, ठीक है। अब seven x minus seven x जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है तो राइट हैंड साइड पे आके क्या हो जाएगा, विद साइन डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। माइनस सेवन माइनस माइनस कट गया एंड सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन एंड सेवन वन ज़ा सेवन, इलेवन आ गया एक्स की वैल्यू। क्वेश्चन नंबर इसका ट्वेंटी टू है, x divided by four minus five x plus x divide eight divided by six is equal में है two x minus nine divided by six divided by three. अब हम क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर में है उनका एलसीएम लेंगे और फाइंड करेंगे कि इनका कॉमन मल्टीपल क्या है। टू से स्टार्ट करेंगे, टू टू ज़ा फोर एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री एज it is आ जाएगा, ठीक है। अभी भी टू से करते हैं, टू वन ज़ा टू, थ्री एंड थ्री, थ्री से करेंगे वन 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 और इनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, जो मल्टीपल्स आए हैं two multiply by three, two two ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा क्या आ जाएगा ट्वेल्व आ गया। तो कॉमन मल्टीपल इनका क्या आया ट्वेल्व। इनको अब हम क्या करेंगे, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करते जाते हैं और साथ में मैं ब्रैकेट भी अप्लाई करते जा रही हूँ, जैसे कि x divide by four minus twelve multiply by five x plus eight divided by six is equal में है ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करना है क्योंकि हमने जो इनका कॉमन मल्टीपल्स था उसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया। Multiply by two x minus nine divided by three and bracket close. अब हम इनको सॉल्व करते हैं, जैसे कि फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। सिंपली फॉर्म में हम इनको लिखते हैं three multiply by x minus two multiply by five x plus eight is equal में है four multiply by two x minus nine and bracket close. अब थ्री, अब इनको मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री एक्स आ गया, ठीक है, minus plus minus two five ज़ा टेन एंड एक्स जो वेरिएबल है वो एज इट इज़ आ जाएगा, minus plus minus two eight ज़ा सिक्सटीन। फर्स्ट इसके साथ और सेकंड हमने इसके साथ इसको किया मल्टीप्लाई, इक्वल में आए आएगा फोर को फर्स्ट के साथ और फिर फोर को ही सेकंड के साथ भी करेंगे। फोर टू ज़ा एट एंड एक्स आ जाएगा, प्लस इधर कोई साइन नहीं तो यानी कि पॉजिटिव साइन है तो प्लस माइनस माइनस आ जाएगा, फोर नाइन ज़ा क्या आएगा थर्टी सिक्स आएगा। वेरिएबल्स को इस साइड पे सॉल्व करते हैं, जैसे कि प्लस माइनस माइनस टेन में से थ्री निकाला सेवन एक्स, लेकिन साइन कौन सा आएगा बड़ी वैल्यू का, तो बड़ी वैल्यू के साथ साइन नेगेटिव का है इसलिए हमने यहाँ पे नेगेटिव साइन लगाया। Minus sixteen eight x minus thirty six. अब हम वेरिएबल्स को एक तरफ करेंगे, माइनस सेवन एक्स तो एज इट इज़ आ जाएगा, लेकिन ये एट एक्स जो है ये पॉजिटिव है, जिसके साथ कोई साइन नहीं होता उसके साथ पॉजिटिव साइन होता है, लेकिन जब हम इसको ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र करेंगे तो क्या होगा, इसका साइन नेगेटिव हो जाएगा, तो एट एक्स आ जाएगा। माइनस थर्टी सिक्स पहले से एग्जिस्ट कर रहा था, माइनस सिक्सटीन जब ट्रांसफ़र होगा राइट हैंड साइड पे लेफ्ट हैंड साइड से तो क्या होगा, उसका साइन पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। अब इनको सॉल्व करते हैं, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, वैल्यूज़ प्लस होंगी लेकिन साइन क्या होगा नेगेटिव आएगा, ठीक है। सेवन और एट को हम अगर प्लस करें तो फिफ्टीन एक्स आ जाता है, ठीक है। अब माइनस प्लस माइनस है, थर्टी सिक्स में से सिक्सटीन निकालें, थर्टी सिक्स में से सिक्सटीन निकाला तो सिक्स में से सिक्स ज़ीरो आ जाएगा और थ्री में से वन निकाला तो टू, ट्वेंटी आ गया, माइनस ट्वेंटी। माइनस हमने इसलिए लगाया क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ क्या है नेगेटिव साइन, अगर यहाँ पे बड़ी वैल्यू के साथ पॉजिटिव साइन होता तो हम यहाँ पे पॉजिटिव साइन लगाते। अब फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स के साथ और राइट हैंड साइड पे आके क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन आ गया। अब ये फाइव से सॉल्व हो सकते हैं, माइनस माइनस कट कर दिया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आ गया फोर बाय थ्री। वैसे तो यहाँ से बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप बुक के अकॉर्डिंग करना चाह रहे हो तो फिर आप करो इसको डिवाइड, थ्री बाहर एंड फोर अंदर, थ्री वन ज़ा थ्री आ जाएगा, डिवाइड में क्या आ गया वन आ गया, रिमाइंडर में आ गया वन। अब इसको लिखना कैसे है, रिमाइंडर आपका जाएगा ऊपर, ठीक है, ये जो आपका आंसर आया ये साइड पे आएगा और डिवाइड में आएगा आपका जो डिवाइज़र था वो।
इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, thirteen minus nine minus x divided by eleven is equal में है three x divided by twenty two plus twelve and half. अगर हम इसको सिंपल फ्रैक्शन में करें तो सिंपल फ्रैक्शन में भी इसका आंसर आ सकता है। तो मैं क्या करती हूँ, इसको सबसे पहले तो हम ब्रैकेट में सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट में लिखते जाते हैं और इसको भी सॉल्व कर लेते हैं साथ में। फिर इसके बाद इसका जो एलसीएम है, कॉमन मल्टीपल है, वो हम फाइंड करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो थर्टीन लिख लिया, minus nine minus x divided by eleven is equal में है three x divided by twenty two plus, अब इसको सॉल्व करेंगे, जब हम टू को ट्वेल्व से करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी फोर और उसमें हम वन वन ऐड करेंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी फाइव। न्यूमरेटर में आ गया ट्वेंटी फाइव एंड डिनोमिनेटर में आप, आपका आ गया टू। अब मैंने इसको इसको भी ब्रैकेट में कन्वर्ट कर दिया, eleven twenty two and two का एलसीएम लेके फाइंड करते हैं कि इनका कॉमन मल्टीपल क्या है। टू से स्टार्ट करेंगे क्योंकि इवन नंबर है, इलेवन एज इट इज़ आ जाएगा, टू वन ज़ा टू एंड टू वन ज़ा टू और टू वन ज़ा टू। अब इलेवन से करेंगे क्योंकि इलेवन प्राइम नंबर है, वो किसी भी टेबल पर नहीं आता अपने और वन के अलावा। इलेवन वन ज़ा इलेवन एंड इलेवन वन ज़ा इलेवन और वन एज इट इज़, यानी कि टू और इलेवन बचा है तो टू और इलेवन को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी टू, इनका कॉमन मल्टीपल आएगा। इनको इनके कॉमन मल्टीपल के साथ मल्टीप्लाई करते जाएंगे, twenty two multiply by thirteen, bracket को भी हम मल्टीप्लाई के अकॉर्डिंग ही यूज़ करते हैं, यानी कि अगर ब्रैकेट लगी हो तो इसका मतलब है कि वो क्या है, मल्टीप्लाई हो रहा है। तो मल्टीप्लाई का साइन अगर ना भी लगाओ तो कोई मसला नहीं है। Minus twenty two into nine minus x divided by eleven is equal में twenty two three x divided by twenty two plus twenty two divide multiply by twenty five divided by two. अब इनको सॉल्व कर लेते हैं, इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन वन ज़ा इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी टू वन ज़ा एंड वन, यानी कि ये सारा रिमूव हो गया। उसके बाद टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू एंड टू वन ज़ा टू। अब इनको सॉल्व करते हैं, जो सिंपली फॉर्म हम लिखेंगे इनकी, फर्स्ट ऑफ ऑल सिंपली फॉर्म में लिखेंगे, उसके बाद फिर इसको सॉल्व करेंगे। एक्स इज़ इक्वल में आ जाएगा, कोई भी वैल्यू नहीं बची, बाकी बचेगा थ्री एक्स, तो इसको भी ब्रैकेट में लिख लेते हैं, plus eleven into twenty five. अब इनको हम मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेंटी टू को अगर हम थर्टीन से करें, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड अब फिर वन बचा तो two two, six six seven eight add करना है, ठीक है, और बाकी बचेगा टू। टू हंड्रेड एटी सिक्स आ गया कांस्टेंट। और अब इनको सॉल्व करते हैं, plus minus minus two nine ज़ा एटीन, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस टू वन ज़ा टू और वेरिएबल एज इट इज़, क्योंकि वेरिएबल का कोई कोफिशिएंट नहीं है तो अगर कोई कोफिशिएंट नहीं होता तो उसका कोफिशिएंट वन होता, तो इसी वजह से हमने टू को वन से मल्टीप्लाई किया और साथ में माइनस माइनस प्लस जो एग्जैक्ट मल्टीप्लाई में एग्जैक्ट आंसर आ जाता है वो लिखा। थ्री एक्स ब्रैकेट मैंने ओपन कर दी, प्लस ट्वेंटी फाइव को भी हम इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन फाइव ज़ा फाइव एंड वन टू ज़ा टू, मल्टीप्लाई का साइन एंड फाइव एंड टू फिर से आ गया फाइव, टू में फाइव सेवन ऐड करें तो सेवन आ जाएगा and to as it is आ गया, टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव इसका कांस्टेंट आ गया। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इनके कांस्टेंट को रिमूव करते हैं, सॉल्व करते हैं। टू एट सिक्स में से अगर हम एटीन निकालें यहाँ पे सिक्स में से एट नहीं निकलता तो कैरी लेके आएंगे सेवन एंड वन। सिक्सटीन में से अगर हम एट निकालें तो एट आ जाता है, सेवन में से वन निकाला six and two as it is आ गया। इन दोनों को माइनस करने से टू सिक्स एट आ गया। प्लस माइनस माइनस होता है लेकिन साइन कौन सा आएगा, पॉजिटिव। तो पॉजिटिव में हम अगर साइन ना भी लिखें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे साइन नहीं लिखा। Plus two x is equal three x plus two seven five, ठीक है। अब वेरिएबल्स को एक साइड पे लेके आते हैं, जैसे कि टू एक्स एंड यहाँ पे ये क्या है, पॉजिटिव, तो इस साइड पे क्या आ जाएगी, इस साइड पे आके नेगेटिव हो जाएगा ये वैल्यू, ठीक है। उसके बाद टू सेवन फाइव ये पॉजिटिव पहले से है, ये जब पॉजिटिव है तो इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, नेगेटिव। टू हंड्रेड सिक्सटी एट जो है नेगेटिव हो जाएगा। प्लस माइनस माइनस थ्री में से टू निकाला वन एक्स, लेकिन साइन बड़ी वैल्यू का आएगा। प्लस माइनस माइनस तो टू टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव में से टू सिक्स एट को माइनस करते हैं हम। यहाँ पे फाइव में से एट नहीं निकलता तो हमने क्या किया है, कैरी ले लिया फिफ्टीन, फिफ्टीन में से एट निकाला तो क्या आया सेवन, लेकिन साइन क्या आएगा पॉजिटिव का, क्योंकि ये क्या है बड़ी वैल्यू के साथ पॉजिटिव साइन है। तो यहाँ पे लिखें या ना लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। माइनस वन अब क्या है, मल्टीप्लाई हो रहा है, उस साइड पे जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, प्लस माइनस माइनस तो सेवन आ जाएगा नेगेटिव, एक्स की वैल्यू आ गई नेगेटिव सेवन। क्वेश्चन नंबर इसका ट्वेंटी फोर है, टू पॉइंट टू फाइव यानी कि डेसिमल्स में आ गया, एक्स वेरिएबल है फर्स्ट, सेकंड जो है कांस्टेंट है, minus two zero point zero point one two five is equal में है three x plus three point one seven five. अब हम क्या करेंगे, वेरिएबल को एक साइड पे करेंगे और कांस्टेंट को एक साइड पे करेंगे। Two point two five x इस साइड पे रहेगा और थ्री क्या है यहाँ पे वेरिएबल है तो इस साइड पे क्या आ जाएगा नेगेटिव हो जाएगा, इज इक्वल में आएगा थ्री पॉइंट वन सेवन फाइव जो कि पहले से एग्जिस्ट कर रहा था, ये यहाँ पे नेगेटिव और साइड पे क्या आ जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा इस साइड पे आके टू फाइव। अब हम क्या करेंगे, प्लस माइनस माइनस, ठीक है, थ्री में से क्योंकि थ्री बड़ा है टू पॉइंट टू फाइव छोटा है थ्री से, थ्री में से टू पॉइंट टू फाइव को माइनस करेंगे और देखेंगे क्या आंसर आता है। थ्री मैं ऊपर रखूँगी। अब आपने देखना है कि इसका तरीका क्या है, थ्री और नीचे आपने पॉइंट से पहली वैल्यू वो लिख लेनी है, यहाँ पे पॉइंट टू फाइव। अब हमें यहाँ पे पॉइंट वाली नीचे वैल्यू है, ऊपर सिंपल वैल्यू है, तो हम क्या करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पे पॉइंट के ऊपर ही पॉइंट लगाएंगे और टू वैल्यूज़ जो कि ज़ीरो ज़ीरो लगा दी। अब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि थ्री पॉइंट ज़ीरो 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 जितना मर्जी हो, लेकिन वो इक्वल किसके होता है, थ्री के इक्वल। हमने बस यहाँ पे इसको सॉल्व करने के लिए ये हमने खुद से यहाँ पे ज़ीरो लगा दिए पॉइंट लगाकर। अगर आप इसको रिमूव भी कर दो फिर से थ्री आ जाएगा। इसको सॉल्व करते हैं क्या आएगा हमारे पास, माइनस करना है, ज़ीरो में से फाइव नहीं निकलता तो हम क्या करेंगे वन कैरी लेंगे, यहाँ से वन कैरी लिया, यहाँ पे टू बचा, यहाँ पे टेन आ गया, लेकिन टेन से फिर हमने यहाँ पे एक कैरी लेना है तो बचा नाइन, यहाँ पे बचा टेन, टेन में से फाइव आया फाइव निकाला तो फाइव आ गया, नाइन में से टू निकाला तो सेवन, और पॉइंट है तो वो भी आपने पॉइंट एज इट इज़ ही लगाना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, या तो आप ज़ीरो लिख लो क्योंकि टू में से टू ज़ीरो, अगर आप पॉइंट को खाली लिखोगे तभी भी सही है, लेकिन मैंने ज़ीरो लगा दिया ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव और साइन कौन सा आएगा, बड़ी वैल्यू का जो कि नेगेटिव है, और x variable as it is आके आ जाएगा। अब इनको हम सॉल्व करते हैं। इनको सॉल्व करने के लिए आपने क्या करना है, पॉइंट के नीचे point, three point one seven five, zero point one two five. अब इनको ऐड करना है, फाइव और फाइव ऐड किया तो टेन आ गया, सेवन और वन एट, और एट में टू ऐड किया तो फिर से टेन आ गया, ज़ीरो यहाँ पे एंड वन कैरी चला जाएगा, वन एंड वन टू और थ्री, थ्री नीचे आ गया, पॉइंट लगाया एंड फिर से थ्री में ज़ीरो ऐड करें तो थ्री ही आ जाता है। Three point three, three point three zero zero इसका कॉन्स्टेंट आ गया। अब जो minus zero point seven five है वो क्या है, मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स के साथ, तो इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, डिवाइड होगा। Three point three zero zero minus zero point seven five. अब हम इनको सॉल्व करते हैं। इनको सॉल्व करने के लिए या तो इनके पॉइंट्स आप कट कर लो, पॉइंट्स करके इनको सिंपल फ्रैक्शन में ले आओ, प्लस माइनस माइनस ऊपर चला जाएगा, ज़ीरो सेवन फाइव। और मैंने आपको ये रूल बताया हुआ है कि अगर आप ऊपर वाले पॉइंट्स को रिमूव करो तो क्या करते हो, नीचे आप लिखते हो पॉइंट का आ गया वन और कितने डिजिट हैं वन टू थ्री, तो आपने थ्री ही ज़ीरो अप्लाई करने हैं। अब जब हम नीचे वाले को सॉल्व करते हैं, नीचे वाले के पॉइंट को कट करते हैं तो ऊपर लिखना होता है आपने, पॉइंट का आ गया one one two, two digit हैं तो टू ज़ीरो लगाएंगे, ठीक है। अब हम इसको सिंपली फॉर्म में लिख लेते हैं, पॉइंट खत्म, तो three three zero zero divided by ये पॉइंट खत्म, इससे पहले ज़ीरो था तो ज़ीरो को इग्नोर करके सिंपल सेवेंटी फाइव लिख लेंगे। यहाँ पे हमने थ्री को इग्नोर नहीं किया क्योंकि वो ज़ीरो नहीं था, अगर ज़ीरो होता तो हम इसको भी इग्नोर कर देते। अब डिवाइड में मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड कट करेंगे, ये वन इससे ये एक ज़ीरो इससे कट जाएगा, ठीक है। बाकी हमारे पास बचा माइनस थ्री थ्री ज़ीरो यानी कि three hundred and thirty divided by seventy five. अगर हम देखेंगे ये फिफ्टी फाइव से तो रिमूव हो रहा है, फाइव फाइव वन ज़ा फाइव एंड टू यहाँ चला जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और थ्री फिर ज़ीरो को चला जाएगा तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। अब हम क्या करेंगे, सिक्सटी सिक्स और फिफ्टीन को डिवाइड करेंगे क्योंकि आगे से ये कट नहीं हो रहे, पॉइंट में ही इसकी वैल्यू आएगी। डिवाइड करते हैं, फिफ्टीन बाहर आ जाएगा एंड सिक्स सिक्स अंदर आ जाएगा। फिफ्टीन को अगर हम थ्री से करते हैं, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री एंड फोर, फोर्टी फाइव आ गया, ये तो छोटा है। हम क्या करते हैं, फिफ्टीन को करते हैं, फिफ्टीन को हम फोर से करते हैं, ठीक है, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर वन ज़ा फोर एंड फाइव सिक्स, सिक्सटी आ गया। अगर हम फाइव से करेंगे तो वो बड़ा आ जाएगा, तो इस वजह से हम क्या करते हैं, फोर के साथ ही सिक्सटी अप्लाई कर देते हैं। सिक्सटी आ गया, सिक्सटी में सिक्सटी सिक्स में से सिक्सटी निकाला तो सिक्स आ गया। अब यहाँ पे पॉइंट लगाने की ज़रूरत है, पॉइंट लगाया और ज़ीरो आ गया। फिर से फिफ्टीन को अगर फोर से करें तो क्या आ जाता है, सिक्सटी आ जाता है। तो यहाँ पे जो है वो negative four point four x की वैल्यू है।